सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। तो आज हम आपको शिव महापुराण के, यानी कि श्री समर्पण शिव महापुराण के उन पत्रों का जानकारी देंगे जिन पत्रों में 21 वर्ष बाद एक माता को संतान प्राप्ति हुई और एक माता को दो पुत्र हुए और वो दो के दो पुत्र चले गए, यानी कि शांत हो गए। उसके बाद भी उन्होंने कौन से उपाय किए और किन उपायों को करके उनको संतान प्राप्ति हुई, वंश की वृद्धि हुई, जानेंगे हम आज के इस वीडियो में कि किस प्रकार से उनको संतान प्राप्ति हुई, वंश वृद्धि हुई। और मेरा इतना विश्वास है कि मेरे द्वारा बताए गए पत्र उपाय आप सभी करते हो, पूर्ण विश्वास के साथ करते हो। एक दिन आप भी शिव महापुराण की कथा में पत्र भेजोगे और गुरुजी उस पत्र को कथा के माध्यम से पढ़ेंगे और आप मुझे कमेंट में आकर जरूर कहोगे कि भैया आपके बताए गए उपाय से मैंने ये उपाय किया, मुझे संतान प्राप्ति हुई इतने सालों, इतने इतने सालों बाद, और मेरा ये पत्र आज गुरुजी ने पढ़ा जो मैंने कथा में भेजा था। पर उससे पहले आपको इस वीडियो को लाइक भी करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करना होगा और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर करना होगा ताकि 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 ये वीडियो उन सभी माताओं बहनों तक, ज़रूरतमंद तक पहुंच सके जिनको इनकी आवश्यकता है। जल्द से जल्द इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। अब मैं आपको बताता हूँ सबसे पहला पत्र जिसमें 21 वर्ष बाद कैसे एक माता को संतान की प्राप्ति हुई। तो उनका नाम है पूर्णिमा जी, जिन्होंने पत्र लिखा। अब उसके अंदर जो पत्र गुरुजी ने पढ़ा था उसके अंदर उनका नाम भी था, एड्रेस भी था और मोबाइल नंबर भी था। वैसे तो मोबाइल नंबर टीवी पर या फिर यूट्यूब पर दिख जाएगा आपको किसी कथा या वीडियो में, पर मैं यहाँ मोबाइल नंबर बताना उचित नहीं समझता, क्योंकि फिर मैं मोबाइल नंबर बता दूँ, आप उस मोबाइल पे फ़ोन कर कर के पूछो, वो परेशान हो सामने वाला इंसान, इसलिए। तो 21 वर्ष तक उनको संतान प्राप्ति नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? 2002 में बताया उन्होंने पत्र में, 2002 में पूर्णिमा जी ने कि उनका विवाह हुआ था 2002 में। विवाह हुआ, विवाह होने के बाद में उनको संतान नहीं हुई। वो डॉक्टर के पास गई, जांच कराई, जांच कराई तो जांच में पाया गया कि उनको संतान नहीं हो सकती। और वो क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि उनके गर्भाशय में टीबी है। गर्भाशय में टीबी के बारे में बता दिया गया और बोला डॉक्टर ने कि ये टीबी ठीक तो हो जाएगी पर फिर भी तुमको संतान प्राप्ति नहीं हो सकती। और लगातार वो इलाज करवाते रहे। अब मैं आपको यहाँ पर एक गर्भाशय के लिए उपाय बता देता हूँ। यदि आपके गर्भाशय में कोई भी समस्या है या फिर आपको बच्चेदानी से संबंधित कोई भी समस्या है, बच्चेदानी का मतलब गर्भाशय ही होता है, उसमें कोई गांठ है, तो उसके लिए आपको दो उपाय करने हैं। दो उपाय, दो में से जो आपको सरल लगे आप वो उपाय कर लेना। दोनों उपाय सात-सात दिन के हैं। आप करने कैसे आपको पहला उपाय, फिर मैं आपको पूरा पत्र बताता हूँ। पहला उपाय है तुमरुकेश्वर महादेव वाला। कौन से महादेव? तुमरुकेश्वर महादेव वाला उपाय। इसमें आपको क्या करना होगा, एक पुष्प, एक पुष्प समर्पित करना है। कहाँ समर्पित करना है?
भगवान शंकर के शिवलिंग पे। शिवलिंग पे समर्पित करना है। और ये कौन सा पुष्प आपको समर्पित करना है? सफ़ेद आंकड़े की, सफ़ेद आंकड़े वाला पुष्प, जो आंकड़े का पौधा आता है जिसमें सफ़ेद पुष्प लगते हैं, वो आपको समर्पित करना है। समर्पित करने के बाद में क्या करना है आपको, जब आप समर्पित कर दो तो समर्पित करके थोड़ी देर बाद जब तुम रुकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित कर दो, फिर इस पुष्प को उठाओ। समर्पित करने के बाद में बाबा से प्रार्थना करना, हे भोलेनाथ मेरे बच्चेदानी में ये समस्या है, मुझे इस समस्या से छुटकारा दो। और जब समर्पित कर दो, फिर उसके बाद में इस पुष्प को उठाना और किसी बहती हुई नदी में प्रवाहित कर देना। अब आप, मुझे पता है यही कमेंट करोगे कि भैया हमारे आसपास में कोई भी बहती हुई नदी नहीं है। जिस दिन वीडियो देखो अगले दिन से उपाय कर लेना, या जिस दिन पुष्प मिल जाए उसके अगले दिन से उपाय कर लेना। तो आप बोलोगे हमारे आसपास तो नदी नहीं है तो हम क्या करें। घर में एक पात्र के अंदर जल भरो, उसी के अंदर तुमरुकेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए उस पुष्प को डाल दो, ताकि वो उस पात्र में विसर्जित हो जाएगा। फिर उस पात्र को उठाकर उसका जल किसी भी वृक्ष के नीचे डाल दीजिए। लगातार सात दिन तक आपको ये उपाय करना है, आपके बच्चेदानी से संबंधित सारी समस्याएं समाप्त होगी। अब अगला उपाय जो इसी से संबंधित है, बच्चेदानी से संबंधित, और वो उपाय आपके रजस्वला धर्म से भी संबंधित है कि यदि रजस्वला धर्म में कोई भी समस्या चल रही है उसके लिए ये उपाय आपको करना है सोमवार के दिन। सोमवार सोमवार कब पड़ रहा है? अभी सोमवार आ ही रहा है। चार जून को सोमवार की भौम प्रद ओ मंगलवार की भौम प्रदोष पड़ रही है और तीन जून को पड़ रहा है सोमवार। तो तीन जून को सोमवार वाले दिन क्या करना है आपको, सात दुर्वा लेनी है। अब जो भी माताएं बहन या जो भी पुरुष ये वीडियो पहली बार देखेगा वो कहेगा दुर्वा क्या होती है, तो मैं आप सबको दुर्वा दिखा देता हूँ। ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो ये होती है दुर्वा, जिसको घास कहा जाता है शुद्ध भाषा में। आपके यहाँ पर इसको जो भी कहा जाता हो आप देख सकते हो। तो ये आपको ले लेनी है। कितनी लेनी है? कुल सात लेनी है। सात लंबी लंबी घास, बिल्कुल ज़मीन से इसको निकालना बाहर, और फिर सात इसमें से कलियां निकाल लेना सीधी सीधी। इस प्रकार से सात आपको निकाल लेनी है। ये निकालने के बाद में आपको चले जाना है शिव जी के मंदिर में। शिव जी के मंदिर में सोमवार के दिन सुबह सुबह जो माता अशोक सुंदरी वाला स्थान है, इस स्थान पर आपको ये सात की सात दुर्वा समर्पित कर देनी है। और समर्पित करते समय आपको नाम लेना है माता पीवरी का। माता पीवरी के नाम से आपको ये दुर्वा समर्पित करनी है। मंगलवार के दिन सुबह बिना कुछ खाए बिना कुछ पिए पहले जब आप ये समर्पित कर दो माता पीवरी के नाम से, फिर पाँच मिनट बाद इन सातों दुर्वा को उठा लेना। उठाकर अपने पास घर में लाना, एक गीले कपड़े में लाकर रख लेना ताकि सूखे नहीं। मंगलवार के दिन से सुबह उठकर एक एक दुर्वा चबा चबा कर खा लेना। पहले आपको कुछ खाना नहीं है, किसी से कोई बात नहीं करनी, बस उठना, पानी के साथ खा सको, जैसे भी आप खा सको आप खा लेना उसको चबा चबा के।
सात दिन लगातार आपको ये दुर्वा खानी है। आठवें दिन से आपके रजस्वाला धर्म की या बच्चेदानी की जो भी समस्या है वह पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। तो मैंने अब आपको उपाय बता दिया, अब पत्र बताता हूँ। तो उनको बच्चेदानी में टीबी हुई पूर्णिमा जी को। अब उन्होंने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने देख, देखने से मना, डॉक्टर ने देखा तो सही, पर डॉक्टर ने कहा कि अब आपको संतान प्राप्ति नहीं हो सकती है, अब आप ऐसे ही रहोगे। इस प्रकार से कई साल निकल गए और कुल इक्कीस वर्ष निकल गए निकलते निकलते। अब उनके चाचा और चाची थे जिन्होंने बताया उनको, किस बारे में बताया? गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा और उनके शिव महापुराण की कथा के बारे में। उन्होंने कहा कि तुम टीवी के सामने बैठो, दोनों आसन लगा के पति पत्नी, और आसन लगा कर बैठो और बाबा से प्रार्थना करो संतान प्राप्ति के लिए। अब वो दोनों आ टीवी के सामने आसन लगा के बैठे, कथा सुनी पूरी की पूरी और उन्होंने उपाय किया। दो उपाय जो सबसे कारगर उपाय सभी करते हैं, आप भी कीजिए। सफ़ेद आंकड़े की जड़ और पशुपतिनाथ का व्रत। पशुपतिनाथ जी का व्रत और सफ़ेद आंकड़े की जड़ वाला उपाय उन्होंने किया और दोनों ही करने के बाद में असफल हो गए। पांच पशुपतिनाथ जी के व्रत किए थे उन्होंने, वो नहीं, वो पशुपतिनाथ जी के व्रत का फल उनको नहीं मिला और साथ ही साथ में सफ़ेद आंकड़े की जड़ का उपाय करा, वो भी उपाय असफल हो गया। उन्होंने कहा ठीक है, कोई बात नहीं, हमसे कोई गलती हो गई होगी, क्योंकि हम पहली बार ये उपाय कर रहे हैं इसलिए हमसे कोई गलती हो गई हो। तो उन्होंने फिर से सफ़ेद आंकड़े की जड़ का उपाय करा और फिर से पशुपतिनाथ जी का व्रत करा। फिर से उनका ये पशुपतिनाथ जी का व्रत और सफ़ेद आंकड़े की जड़ का उपाय असफल हो गया। उन्होंने हार नहीं मानी, फिर से उन्होंने पशुपतिनाथ जी का व्रत करा और सफ़ेद आंकड़े की जड़ का उपाय करा और करने के बाद में उनको खुशखबरी प्राप्त हुई। इक्कीस साल बाद उनका गर्भ ठहरा और उनको संतान प्राप्त हो गई। दूसरा उपाय, दूसरा पत्र, दूसरा जो पत्र था वो मालती सिन्हा जी का था, जिन्होंने बताया कि गुरुजी दो हज़ार उन्नीस में मैं गर्भवती हुई थी। गर्भवती होने के बाद मुझे दो पुत्रों की प्राप्ति हुई, पर भोले बाबा पता नहीं क्या चाहते थे, दोनों पुत्रों का ही थोड़े समय बाद देहांत हो गया, दोनों की डेथ हो गई। इसके बाद गुरुजी मैंने आपकी कथा सुनना लगातार लगातार प्रारंभ करा, आपकी कथा सुनती रही और आपकी कथा सुनकर मैंने उपाय करना शुरू कर दिया। पशुपतिनाथ जी के व्रत भी करे, सफ़ेद आंकड़े की जड़ का उपाय भी करा, पर सफलता प्राप्त नहीं हुई। और मैंने बाबा से प्रार्थना करी थी कि जो मेरे दो पुत्र तूने मुझसे ले लिए हैं, उन पुत्रों को तुझे मुझे वापस करना होगा। तो इसके साथ ही मैं लगातार प्रयास करती रही, प्रार्थना करती रही, लेकिन उसके बाद भी मेरी पूजा सफल नहीं हो पाई थी। गुरुजी आप बोलते हो कि तीन महीने के अंदर अंदर बाबा आपकी सुनता है, लेकिन भोलेनाथ ने मेरी नहीं सुनी। पर मैं एक वर्ष तक, लगातार एक साल तक भगवान शंकर के मंदिर जाती रही, उनको जल चढ़ाती रही, बाबा से प्रतिदिन प्रार्थना करती रही, फिर भी मेरी भोलेनाथ ने नहीं सुनी। पर मैंने आपकी बात ध्यान रखी कि यदि तुमको कुछ प्राप्त नहीं हो रहा तो शायद हमारे कर्मों की फाइल मोटी होगी, जिसको समाप्त होने में थोड़ा समय लगता है। अब वो कितना समय लगेगा वो मैं नहीं जानती गुरुजी, पर मैं तो करती रही। एक साल निकल गया पर मुझे फिर भी कोई लाभ प्राप्त नहीं हुआ। अब आया गुरुजी सोमवार की अष्टमी का दिन। आप कहते हो कि सोमवार की अष्टमी के दिन भगवान शंकर और माता पार्वती के मिलन का दिन होता है, तो इस मिलन के दिन यदि आप जो भी शिव जी से प्रार्थना करते हो वो पूर्ण जरूर करते हैं। तो सोमवार की अष्टमी के दिन मैंने नंदी जी के कान में अपनी बात भगवान शंकर को बोल दी। नंदी जी के कान में अपनी बात भगवान शंकर को बोली और बोलने के बाद में बाबा से प्रार्थना करी कि हे शंभु, हे शिव, आज सोमवार की अष्टमी है तो मुझे संतान प्राप्ति करा। और इस प्रकार मैं लगातार उपाय करती रही और सोमवार की अष्टमी के दिन भी मैंने उपाय करा और अपनी बात नंदी जी के कान में शिव जी तक पहुंचा दी। इसके बाद सोमवार की अष्टमी जाने के तीन महीने बाद मेरा गर्भ ठहरा और मुझे दो पुत्रों की प्राप्ति हुई। जो कि दो मेरे पुत्र चले गए थे वो मेरे दो पुत्र वापस आ गए। तो ये थे दोनों पत्र। अब गुरुजी ने इसी कथा में यानी कि पांचवें दिन की कथा में एक नया उपाय बताया है, दीपक वाला। दीपक वाला उपाय कौन सा है? गुरुजी ने बताया कि यदि आप किसी तीर्थ में जाते हो, किसी मंदिर में जाते हो, किसी भी स्थान पर जाते हो, आप जाते समय आपको बुझे हुए दीपक दिखते होंगे। आप कौन से बुझे हुए दीपक, जैसे कि आप ये देख सकते हो, ये जो दो दीप है, ये दोनों दीप बुझे हुए हैं। इस प्रकार के यदि आपको दीपक दिख जाए मंदिर में, या आप किसी तीर्थ स्थान पर गए हो, किसी वृक्ष के नीचे गए हो, वहाँ भी आपको ऐसे दीपक पड़े हुए दिख जाए, कोई इधर पड़ा है कोई उधर पड़ा है, तो आपको एक छोटा सा कार्य करना है। ये सारे दीपकों को आपको उठाना है और एक स्थान पर रख देना है। एक स्थान पर रखने के बाद में इन सभी दीपकों को प्रणाम कर देना है। क्या होता है ये करने से? ये करने से हमारे जो पितृ हैं वो प्रसन्न होते हैं, हमारे पितृ तृप्त होते हैं, और यदि हमारे पितरों को मोक्ष प्राप्त नहीं हुआ होता है तो वो मोक्ष भी प्राप्त हो जाता है। तो यदि आप मंदिर में जा रहे हो और इस प्रकार से आपको दीपक दिख जाए, वो सारे दीपकों को उठाकर किसी वृक्ष के नीचे एक तरफ रख देना, या यदि किसी बेलपत्री के वृक्ष के नीचे मिले तो वहाँ से भी यदि दीपक आइट साइड में पड़े हो उनको उठाकर एक तरफ रखकर प्रणाम कर देना, प्रार्थना कर देना भोलेनाथ से, आपके पितर प्रसन्न होंगे। अगला जो उपाय गुरुजी ने बताया इसी कथा में, वो बताया था कि यदि आपके पास में समय हो, और समय हो तो जैसे समय के साथ में आपको जल भर के लेके जाना है। समय हो मतलब आज आपको लगता है कि आज मैं फ्री हूँ, तो फिर आपको आपकी मनोकामना पूर्ति के लिए एक कार्य करना है। जैसे कि आप ये देख रहे हो बाल्टी, ऐसे ही आपको आपके घर से एक बाल्टी भरनी है जिसमें जल भर लेना है। अब बाल्टी में जल भरने के बाद में आपको क्या करना है, ये जो आप देख रहे हो भगवान शंकर के ऊपर रखी हुई है ये मटकी, यानी कि ये जलाधारी है जहाँ से बूंद बूंद जल नीचे गिरता है, जिसको भगवान शंकर की पांच बेटियों का स्थान बताया जाता है। तो आपको क्या करना है, इसी प्रकार की ये जो मटकी है या ऊपर जो जलाधारी रखी हो शिव मंदिर में, जब आपके पास में समय हो तो इस प्रकार से अपने घर से एक बाल्टी भरना और इस बाल्टी को भरकर लेके जाना, और या फिर इससे ज़्यादा जल जो आप जलाधारी हो आसपास में, जितना जल उस जलाधारी में आए उतना जल आपको लेके जाना है। अब इस जलाधारी को आपको पूरी भर देना है पानी से। पानी से पूरी भरो और इतनी भरो कि इसमें से पानी छलक कर बाहर गिरे। पानी छलक कर बाहर गिरेगा वो भगवान शंकर पे गिरेगा, बाबा प्रसन्न होंगे और जो बूंद बूंद जल शिव जी पे गिरेगा उससे भी महादेव प्रसन्न होंगे। तो यदि आपके पास में समय हो और समय के साथ में आप शिव मंदिर जाएं और आपको शिव मंदिर में जलाधारी दिखे इस प्रकार की जो शिव जी के ऊपर रखी हो, जो मटकी रखी हो या और कोई दूसरा पात्र रखा हो, उस पात्र में जितना जल आ सके अपने घर से लेकर जाइए और अपने घर से उस जल को ले जाकर उस मटकी में या उस पात्र में डालिए और उससे जल छलक कर बाहर गिरे, ताकि बाबा इससे उससे जल छलक कर बाहर गिरना ही चाहिए। इतना जल जरूर डालना ताकि उससे छलक कर जल बाहर गिरे और बाहर गिरे और साथ ही साथ में उससे बूंद बूंद जल शिव जी पे गिरता रहे। बाबा प्रसन्न होंगे और आपको सब कुछ प्राप्त कराएंगे। तो ये थे श्री समर्पण शिव महापुराण के कथा पत्र और उपाय। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर।